Let's do question number 8 of exercise 4C, that is integer. Question number 8 is the sum of two integer is th- minus 13. वो कह रहा है दो Integer का सम माइनस थर्टीन है। If one of the number is 170, उन दो Integer में से एक नंबर 170 है, फाइंड the other. तो हमें दूसरा निकालना है। तो हमें पता है फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट नंबर है हमारा 170, तो हमारे को दूसरा नंबर नहीं पता है, तो let the other number be, other number be a मान लो, एक्स मान लो। जब भी हम कोई भी नंबर नहीं पता होता उसको हम ए या एक्स मान लेते हैं, तो मैं कोई भी वेरिएबल टर्म मान लेते हैं। ये होते हैं वेरिएबल और ये होते हैं कॉन्स्टेंट्स। नंबर की फॉर्म में होते हैं तो कांस्टेंट होते हैं और अल्फ़ाबेट की फॉर्म में होते हैं तो हम उसको वेरिएबल कहते हैं। तो अब वो कह रहा है दो Integer का सम माइनस थर्टीन है, तो हमारे दो Integer कौन से हो गए, पहला ये दूसरा ये, तो हमारे इन दोनों का सम, तो 170 प्लस ए दोनों का सम माइनस थर्टीन है, तो हमें दूसरा Integer निकालना है। दूसरा Integer मतलब ए की वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए मैंने आपको बताया था, अगर आपने लास्ट Exercise का थर्टींथ क्वेश्चन देखा होगा तो आपको पता होगा कोई चीज़ इक्वल टू के एक साइड में प्लस की होती है तो दूसरी साइड वो माइनस की हो जाती है जाके। तो हमने ए तो अपनी जगह लिखा, माइनस थर्टीन अपनी जगह लिखा और 170 को हम लेफ्ट साइड से राइट हैंड साइड ले आए, तो ये प्लस की थी अब माइनस की हो गई, तो कितनी आ जाएगी। अब देखिए ये दोनों माइनस की हैं, ध्यान से करिएगा, ये की लेफ्ट साइड से अगर राइट साइड आती है तो साइन चेंज हो जाते हैं, या राइट साइड से लेफ्ट साइड जाती है तो भी साइन चेंज हो जाते हैं, राइट। अब ये दोनों माइनस के हैं तो माइनस का साइन लग जाएगा और आपस में ऐड हो जाएंगे, तो 170 और 13 ऐड हुए तो ये कितना आ गया, 183 is the answer. तो हमारा क्या पता चल गया कि अदर नंबर कितना था हमारा, that is minus को 183 is the answer. Let's do question number 9th of exercise 4C, that is integers. Question number 9th is the sum of two integer is 65. हमें दे रखा है दो सम का, दो, दो Integer का सम 65. If one of the integer is minus 47, दो Integer में से अगर एक Integer माइनस 47 है, हमें दूसरा निकालना है, फाइंड the other. तो हमें पता है सम है हमारा 65, sum of two integers दे रखा है that is 65, और उसमें से फर्स्ट Integer है, फर्स्ट Integer है हमारा माइनस फोर्टी सेवन और हमें दूसरा निकालना है। इसके लिए मैं एक आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। दो Integer का सम, मतलब मैंने कहा टू प्लस थ्री हमें पता है फाइव होता है, तो हमें एक तो फाइव दे रखा है और एक Integer दे रखा है, तो हमें ये थ्री की वैल्यू निकालनी है। तो हम, हमें पता नहीं ये कैसे निकलेगी, तो हम इसको लेट कर लेते हैं। लेट सेकेंड Integer बी, हमने इसे कोई भी वेरिएबल कह सकते हैं, दैट इज़ ए लिया मैंने। अब हमें पता है माइनस फोर्टी सेवन और ए को ऐड करके सम कह रहा है, तो ऐड करके सिक्सटी फाइव आ रहा है, तो हमने किया ए, हमने किया माइनस फोर्टी सेवन प्लस ए का सम हमारा सिक्सटी फाइव आ रहा। अब मैंने आपको बताया था कोई भी डिजिट अगर इक्वल टू के लेफ्ट साइड माइनस की है, राइट हैंड साइड जाके काहे की हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, और अगर प्लस की है तो राइट हैंड साइड जाके माइनस की हो जाएगी। तो यहाँ पे 47 देखिए माइनस का है, तो राइट हैंड साइड, साइड जाके काहे का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो ए एज इट इज़ लिखा, 65 एज इट इज़ लिखा, और ये राइट हैंड साइड जाके प्लस का हो गया। तो अब आपस में ऐड हो जाएंगे, तो देखिए 5 plus seven is 12, carry 1, 6 plus 1 is 7, 7 plus 4 is 11 is the answer. That means other integer कितना आया, other integer is equals to 112 is the answer.